कवर्धा जिले के पंडरिया शक्कर कारखाने के 300 से ज़ादा शमिक अनिश्चित कालिन हर्ताल पर चले गए हैं। रैवारक शमिकों ने कारखाना प्रबंधन के खिलाफ प्रदर्शन किया। शमीकों का आरोप है कि प्रबंधन लंबे समय से काईरत शमीकों को हटा रहा है और नए लोगों की भरती कर रहा है वह इस पूरे मामले में प्रबंधन ने शमीकों के आरोपों को निरा धार बताती हुए लापरवाही करने वाले शमीकों पर कारवाही करने की बात कही तो वर दिवन 14 शमिकों को काम से निकाल दिया जिसे नाराज शमिक यूनियन ने काम बंद कर अनिस्चित कारी हर्ताल शुरू कर दी